कौन किसके जैसा वर्कशीट। किस उम्र तक के स्वस्थ बच्चों को पोलियो बूंद की खुराक दी जाती है? ऑप्शन है शून्य से पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह या पंद्रह से बीस। तो यहाँ जो है सही उत्तर होगा शून्य से पाँच। सही है। पापा के बहन को क्या कहते हैं? ऑप्शन है माँ, बुआ, मौसी, चाची। तो पापा के बहन को कहते हैं बुआ, ये भी सही है। तुम्हारे नानी के बेटे से तुम्हारा क्या रिश्ता है? ऑप्शन है पापा, चाचा, नाना या मामा। तो इसका सही उत्तर होगा मामा। मेंडल ने किस पौधे पर अपने विज्ञान के प्रयोग किए? इसका ऑप्शन है चना, उड़द, मटर और धान। तो सही ऑप्शन है मटर, तो ये सही है। इनमें से कौन सी बीमारी परिवार के लोगों से नहीं फैलती है? ऑप्शन है पोलियो, हृदय रोग, रक्त की कमी, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से जो है पोलियो रोग जो बीमारी ऐसी है जो लोगों से नहीं फैलती है, तो ये सही। काम की खोज में प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का मुख्य पेशा क्या होता है? जूते सिलना, मिट्टी के बर्तन बनाना, घर बनाना, खेती करना। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि गांव के लोगों का मुख्य पेशा होता है खेती करना, तो ये सही है। आगे प्रश्न है, गांव में साधारणतः किनसे कर्ज लिया जाता है? साहूकार से, स्वर्णकार से, चर्मकार से या कुम्हार से? तो हम लोग जानते हैं कि गांव के लोग साहूकार से कर्ज लेते हैं, तो ये सही है। आगे, क्या बच्चों के लिए विद्यालय जाना जरूरी है? ऑप्शन है हाँ, नहीं, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या बच्चों बच्चों के लिए विद्यालय जाना जरूरी है? तो हाँ, जो जरूरी है। आगे प्रश्न है, क्या पैसे कमाने के लिए लोगों को घर से बाहर जाना होता है? ऑप्शन है हाँ, नहीं, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो कुछ कुछ लोग हैं जिसे काम के लिए, कमाने के लिए बाहर जाना होता है, परंतु कुछ लोगों को बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यानी कि ये हाँ और नहीं दोनों ही होंगे, तो ये दोनों, तो ये सही है। इनमें से कौन सा एक पर्व का नाम है? कर्मा, धुस्का, पुआ या बुजुर्ग। तो इसमें जो कर्मा है ये एक पर्व का नाम है, तो ये बदला बसेरा वर्कशीट।
गांव के लोग साधारणतः जंगल से क्या-क्या लाते हैं? ऑप्शन है कंदमूल, साग सब्जी, सूखी टहनी, इनमें से सभी। तो गांव के लोग ये सभी वो लाते हैं, कंदमूल भी लाते हैं, साग सब्जी भी लाते हैं, सूखी टहनी भी, यानी कि सभी, इनमें से सभी। तो इससे ये सही है, ठीक है। मछली के मंडी में बबलू कितने समय कार्य करता था? आपके पुस्तक में दिया गया है कि मछली की मंडी में बबलू कितने समय तक समय कार्य करता था, सुबह चार बजे से सात बजे तक, या सुबह सात बजे से पाँच बजे तक, या सुबह चार बजे से छः बजे तक, या सुबह चार बजे से दस बजे तक। तो यह इसमें जो है सुबह चार बजे से सात बजे तक बबलू मछली की मंडी में कार्य करता था, ये सही है। आगे है समलू की बेटी का नाम क्या था? तो उसकी बेटी का नाम क्या था? इसमें ऑप्शन में है जया, विजया, लक्ष्मी या इनमें से कोई नहीं। तो उसके बेटी का नाम था जया, ठीक है, तो ये सही है। उसके बाद है समलू के गांव का नाम क्या था? ऑप्शन है कलकत्ता, जसपुर, दिल्ली या पटना। तो उसके गांव का नाम था जसपुर, ठीक है। आगे प्रश्न है जसपुर गांव के बच्चे क्या-क्या काम सीखते थे? इसमें ऑप्शन दिया गया है बांसुरी बजाना, ढोल मांदर बजाना, पक्षियों को पहचानना और इनमें से सभी। तो ये जो है वे लोग बच्चे जो है जसपुर गांव के बच्चे ये सभी काम करते थे, यानी कि इनमें से सभी होगा। तो इसे क्लिक करते हैं, ये ठंडा गरम इसके वर्क। यहाँ प्रश्न दिया गया है डॉक्टर द्वारा हृदय गति मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाले यंत्र का नाम क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है स्टेथोस्कोप, थर्मामीटर, टेलीस्कोप या हाइड्रोमीटर। तो इसमें स्टेथोस्कोप इसी की सहायता से वो हृदय गति को मापते हैं डॉक्टर, जो कान में लगाते हैं और हमारे छाती पर लगाकर वो हृदय गति को मापते हैं। तो इसको पहली नंबर जो स्टेथोस्कोप ये सही है, तो ये सही है। आगे निम्न में से किस वाद्य यंत्र में फूंक मारने से मधुर आवाज निकलती है? ऑप्शन है बांसुरी, बीना, ढोलक, हारमोनियम। तो इसमें से बांसुरी, बांसुरी में जो है फूंक मारने से मधुर आवाज निकलती है। आगे है प्रश्न डॉक्टर जाकिर हुसैन कौन थे? ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, पूर्व राष्ट्रपति और पूर्व प्रधानमंत्री। तो इसमें से पूर्व राष्ट्रपति जो है सही उत्तर है, तो इसे देखते हैं ये सही है। आगे प्रश्न है फूंक का इस्तेमाल हम किस काम के लिए करते हैं? गर्म करने के लिए, ठंडा करने के लिए या वाद्य यंत्रों से आवाज़ निकालने के लिए या इनमें से सभी। तो इसमें जो है इनमें से सभी ये सही है। आगे प्रश्न है, एक मिनट में हम कितनी बार सांस लेते हैं? पंद्रह से बीस बार, एक से दस बार, पच्चीस से तीस बार या बीस से पच्चीस बार? तो इसमें पंद्रह से बीस बार हम लोग सांस लेते हैं, ये सही है। ज्ञानेंद्रियों का कमाल वर्क। एक कुत्ता बाहर से जब अपने इलाके में आता है तो दूसरे कुत्ते को पहचान लेता है, कैसे? ऑप्शन है दूसरे कुत्ते के पैर के निशान को देखकर, दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से, आसपास के चीज़ों को छूकर या लोगों की आवाज़ सुनकर। तो इसका सही उत्तर होगा दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से। फिर प्रश्न है, इनमें से किसके बाहरी कान नहीं होती? चूहा, बिल्ली, सांप या कुत्ता? तो इसका सही उत्तर होगा सांप। सांप का जो है बाहरी कान नहीं होते हैं। कुछ पक्षी अपनी गर्दन अपनी गर्दन घुमाकर आसपास की चीज़ों को देख सकती है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया है, उनके आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, उनकी गर्दन बहुत लंबी होती है, उन्हें गर्दन घुमाने में मज़ा आता है और उन्हें एक समय में एक ही चीज़ दिखाई देती है। तो इसका सही उत्तर होगा उनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती। आगे प्रश्न है, चील, बाज और गिद्ध पक्षी अचानक फुर्ती से जमीन पर झपट्टा मारकर खाने की चीज़ें ले भागते हैं, क्योंकि? ऑप्शन है गंध से उन्हें चीज़ों का पता चलता है, वे दूर से भी चीज़ों को देख लेते हैं, अनुमान लगाकर पहुंच जाते हैं और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही उत्तर होगा वे दूर से भी चीज़ों को देख लेते हैं। आगे प्रश्न है, अंधेरे में भी मच्छर मनुष्य को कैसे पहचान लेते हैं? तो ऑप्शन है आवाज़ सुनकर, छूकर, गंध और गर्मी से या देखकर। तो इसका सही उत्तर होगा गंध और गर्मी से। बिरसा मुंडा जैविक उद्यान झारखंड के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है रांची, पलामू, हजारीबाग या दुमका। तो यह जो है बिरसा मुंडा जैविक उद्यान झारखंड के रांची में स्थित है, तो ये सही उत्तर है। आगे, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष में जो है सात रंग होते हैं। हम लोग आकाश में देखते हैं ना, बरसात के ठीक बाद में आकाश में दिखाई पड़ने वाला इंद्रधनुष सात रंगों का होता है, तो ये सही है। आगे, निम्न में से किस जानवर के बाहरी कान नहीं, এটা আবার থেকে দিয়ে দিয়েছে। ताज़ा खाओ वर्कशीट। एक दिन बाद ही खराब होने वाली सामग्री है घी, गेहूं का आटा, गुथा हुआ आटा या अचार। तो जैसे कि जानते हैं गुथा हुआ आटा जो है एक दिन से ज़्यादा नहीं रह सकती है, इसलिए गुथा हुआ आटा।
आगे है, आमलेट बनाया जाता है किससे? प्याज से, दूध से, चावल से या अंडे से? तो अंडा से ही बनता है, तो ये सही है। पापड़, बड़ी चटनी और अचार बनाने की क्रिया कहलाती है, क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण, खाद्य प्रसंस्करण, वन संरक्षण, जल संरक्षण। तो यह कहलाती है खाद्य प्रसंस्करण, ये सही है। आम, आप बाजार से खाने की चीज़ें खरीदते हैं, पैकेट को देखकर आप कैसे पता करते हैं कि खाने की चीज़ शाकाहारी है या मांसाहारी? यहाँ पर है पैकेट पर लगे हरे और लाल बिंदी से, पैकेट पर लगे हरे और काले बिंदी से, पैकेट पर लगे पीली और लाल बिंदी से, या पैकेट पर लगे सफ़ेद और लाल बिंदी से। तो ये जो पहला ऑप्शन है पैकेट पर लगे हरे और लाल बिंदी से, ये सही है। फिर आगे प्रश्न है, किस मौसम में खुले बर्तन में रखे हुए आटा के खराब होने के लक्षण सबसे ज़्यादा दिखाई देंगे? बरसात में, गर्मी में, जाड़ा में या पतझड़ में? तो ये बरसात में सबसे ज़्यादा खराब होंगे, तो ये सही है। आंवले का उपयोग किस रूप में किया जाता है? चटनी के रूप में, मुरब्बे के रूप में, अचार के रूप में या इनमें से सभी? तो आंवले का उपयोग सब के रूप में किया जाता है, इनमें से सभी के रूप में किया जाता है, तो ये सही है। आगे है, निम्न में से कौन सी चीज़ें ताज़ी ही खरीदनी चाहिए? फल और सब्जी, मसाले, अनाज और तेल। तो मसाला, अनाज और तेल ये सब तो ताज़े ताज़ा का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फल और सब्जी ताज़ा ही खरीदना चाहिए, तो ये सही है। आगे, इनमें से कौन सी खाद्य सामग्री अनाज की श्रेणी में आता है? अरहर, आम, गेहूं और कटहल। कौन सा इसमें अनाज होगा? तो इसमें जो है गेहूं, ये अनाज है, ये सही है। खराब होने वाली चीज़ों को किस तरह से संरक्षित किया जाता है? धूप में सुखाकर, नमक लगाकर, रेफ्रिजरेटर में या इनमें से सभी? तो इनमें से सभी तरह से हम खराब होने वाली चीज़ को संरक्षित कर सकते हैं, ये सही है। आगे, इनमें से कौन सी चीज़ दो तीन दिन में खराब हो जाती है? गेहूं के दाने, दूध, घी, आटा। तो दूध जो है वो दो तीन दिन में ख़राब हो जाएगी, ये सही है। आगे, खराब होने वाली चीज़ों को किस तरह से संरक्षित किया जा सकता है? ये हम लोग एक बार देख चुके हैं, ये फिर से आपको रिपीट करवा रहा है कि अभ्यास हो जाए। धूप में सुखाकर, नमक लगाकर, रेफ्रिजरेटर में या इनमें से सभी, तो इनमें से सभी होगा। फिर है, निम्न में से कौन सी चीज़ें ताज़ी खरीदनी चाहिए? अभी अभी हमने जाना फल और सब्जी को। फिर इनमें से कौन सी खाद्य सामग्री अनाज की श्रेणी में आता है? तो गेहूं। आंवले का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो ये जो सभी चटनी, मुरब्बे, अचार सबके रूप में।
इनमें से कौन सी चीज़ दो तीन दिन में ख़राब हो जाती है? अभी अभी हम लोग जाने दूध। तो इस प्रकार ये सभी किसानों की कहानी, बीजों की जुबानी, वर्कशीट। तो इसमें प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक नगदी फसल है? ऑप्शन है टमाटर, मटर, गोभी और इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से जो है ये सब, इनमें से, इनमें से सभी जो है नकदी फसल है, तो ये सही है। आगे है, निम्न में से किस से रोटी बनाई जाती है? महुआ, चावल, मकई और इनमें से सभी। तो महुआ से नहीं बनता है, चावल से, मकई से, ये जो है सभी, इनमें से सभी से ही बन, बनते हैं, महुआ, चावल, मकई, तो इनमें से सभी। शांति हेम्ब्रम किस जिले से संबंधित हैं? रांची से, दुमका से, गुमला से या खूंटी से? तो शांति हेम्ब्रम का संबंध जो है खूंटी जिले से है, तो ये सही है। आगे है, बीजों को कीड़ों और नमी से बचाने के लिए किस से बनी टोकरी में रखते हैं? बांस से, पुआल से, दोनों से या इनमें से कोई नहीं? तो पुआल में रखते हैं, पुआल की टोकरी में, तो ये सही है। आगे बुझो तो जाने, हरी थी मन भरी थी, लाख मोती जड़ी थी, झमन जी के बाग में दोसाला ओढ़े खड़ी थी। क्या होगा? करेला, मकई, परवल या इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग जानते हैं इसका उत्तर मकई होगा। स्वाद से शक्ति तक वर्कशीट। खाना पचाने के लिए क्या करना चाहिए? तेजी से खाना चाहिए, बात करते हुए खाना चाहिए, या धीरे धीरे चबाकर खाना चाहिए, या बांट कर खाना चाहिए? तो बच्चों ये ध्यान रखना है कि हमेशा खाना पचाने के लिए धीरे धीरे चबाकर खाना चाहिए। जीभ से पता चलता है किस चीज़ का, रंग का, गंध का, स्वाद का या पोषण का। तो इससे जीभ से जो हम लोग स्वाद का पता करते हैं। सही या संतुलित आहार है क्या? जिसमें स्वाद मिलता है वो, जिसमें अच्छा गंध हो वो, भोजन देखने में सुंदर हो वो, या जिसमें सही पोषण हो। तो अंतिम जो ऑप्शन है वो सही है, जिसमें सही पोषण हो। आगे प्रश्न है, हमारे मुंह में लार का काम है, क्या काम है? भोजन को मुलायम और मीठा बनाना, भोजन को कठोर बनाना, भोजन को टुकड़े करना या भोजन को स्वाधीन बनाना। तो इसका सही उत्तर होगा एक नंबर में जो भोजन का मुलायम और मीठा बनाना, ये सही है। किस चीज़ का नाम सुनते ही मुंह में पानी आता है? इमली, करेला, रोटी या भात? तो बच्चों इसमें इमली जो है ये इसका नाम सुनते ही बहुतों के मुंह में पानी आ जाता है, ये सही उत्तर है। बीज ही बीज वर्कशीट।
प्रश्न है, हवा के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पहुँचने वाले बीज है क्या? नारियल, बघ, नखा, आँख या मदार या गोखरू। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है आँख या मदार, ये सही है। पानी के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पहुँचने वाले बीज है क्या? नारियल, आँख या मदार, आम या चना। तो ये जो है इसका सही उत्तर होगा नारियल। बेमेल बीज को चुनिए, इसमें से जो है उसका जो बेमेल है उसको चुनना है। सेब, काली मिर्च, टमाटर और मेथी। तो काली मिर्च जो है इसमें बेमेल है, इसको चुनते हैं, तो ये सही है। इनमें से सबसे बड़ा बीज होगा किसका होगा? आम का, भिंडी का, मटर का या चना का। तो यहाँ पर जो है भिंडी का बीज, आम का तो वो गुठली होता है, वो बड़ा होता ही है, तो वो उसे हम चुन सकते हैं, परंतु आपके पुस्तक में दिया गया भिंडी का, इसमें आम का नाम नहीं है, इसलिए भिंडी का देखें तो ये भिंडी का ये सही है। बीजों के अंकुरण के लिए चाहिए क्या चाहिए? हवा और मिट्टी, हवा और पानी, सिर्फ हवा, हवा और धूप। तो इसमें से तो हवा भी चाहिए बीजों के अंकुरण के लिए और मिट्टी भी चाहिए, तो और हवा और पानी भी चाहिए, तो लेकिन सबसे ज़रूरी है हवा और पानी, तो इसलिए हम लोग हवा और पानी को चुनते हैं। हवा और कैसे कैसे घर वर्कशीट। पहाड़ी इलाकों के घर कैसे होते हैं? कच्चे ईंटों और सीमेंट से, पक्के ईंटें और मिट्टी से, पत्थर और लकड़ियों से और कपड़ों से। तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि जो पहाड़ी इलाके होते हैं उनके घर जो है पत्थर और लकड़ियों से बने होते हैं, ठीक है, तो ये सही है। हाउस बोट कहाँ बनाया जाता है? स्थल पर, जल पर, बर्फ पर या पर्वत पर। तो हाउस बोट जो है वो जल पर बनाया जाता है। ये आपको ज़्यादा जम्मू कश्मीर में मिलेंगे, डल झील में। बर्फीले जगहों पर पाए जाने वाले आवास क्या कहलाते हैं? जहाँ बर्फ ही बर्फ है वहाँ जो घर होते हैं उसे क्या कहते हैं? हाउस बोट, इग्लू, कच्चे घर या टेंट। तो उसे हम लोग इग्लू कहते हैं। बड़े शहरों में बहुमंजिली इमारतें क्यों बनाई जाती है? ऑप्शन है शहरों में आवास के लिए भूमि की बहुत कमी है, बहुमंजिली इमारतें सुंदर होती है, बहुमंजिली इमारतें सस्ती होती है, बहुमंजिली इमारतें मजबूत होती है। तो इसमें सबसे सही है शहरों में आवास के लिए भूमि की बहुत कमी है। घुमक्कड़ खानाबदोश या बंजारों का अपना स्थायी आवास नहीं होता है, वे रहते हैं कहाँ रहते हैं? बहुमंजिली इमारतों में, झोपड़ी में, टेंट में या कच्चे मकान में। तो वे जो है टेंट में रहते हैं।
आगे है, जिनका स्थायी आवास नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? घुमक्कड़, खानाबदोश, बंजारे या इनमें से सभी? तो उन्हें जो है हम लोग इनमें से सभी कहते हैं, अर्थात घुमक्कड़ भी कहते हैं, खानाबदोश भी कहते हैं और बंजारे भी कहते हैं। सही है। बहुमंजिली इमारतें कहाँ बनाई जाती है? तो ये तो हम लोग जानते हैं कि इसका ऑप्शन दिया गया है शहरों में, गांव में, बर्फीले प्रदेश में और इनमें से कोई नहीं। तो शहरों में बनाए जाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। निम्न में से किसका उपयोग मकान बनाने के लिए किया जाता है? ईंट, सीमेंट, मिट्टी या इनमें से सभी? तो मकान बनाते हुए हम लोग देखे हैं इनमें से सभी का उपयोग किया जाता है। जिसका स्थायी आवास नहीं होता उन्हें क्या कहते हैं? घुमक्कड़, खानाबदोश, बंजारे या इनमें से सभी? तो इनमें से सभी कहते हैं। यह प्रश्न दोहराया गया है। बहुमंजिली इमारतें कहाँ बनाई जाती है? शहरों में। इसे अभी हम लोग दोहराए दोहरा रहे हैं। घर में किन किन चीज़ों से बचाती है? तो इनमें से सभी। बर्फ से बने घर को क्या कहते हैं? इग्लू। इनमें से किसका उपयोग मकान बनाने के लिए किया जाता है? तो इनमें से सभी। प्रकृति की कहर वर्कशीट। प्रश्न है, घरों में कपड़ा सुखाने के लिए किस प्रकार के तारों का उपयोग होता है? बिजली के तार, लोहे के तार, नायलॉन के तार और इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग जानते हैं कि नायलॉन के तार का उपयोग होता है। नेपाल में किस वर्ष भयानक भूकंप आई थी जिसमें बड़े पैमाने में जान एवं माल की क्षति हुई थी? 2001 में, 2015 में, 2011 में या 2012 में? तो इसमें से जो है 2015 में सबसे बड़ी भयंकर जो है तबाही वाला भूकंप आया था नेपाल में। आगे है, किस सरकारी विभाग द्वारा विद्यालयों का निरीक्षण किया गया? तो आपके पुस्तक में है किसके द्वारा किया गया था? शिक्षा विभाग द्वारा किया गया था, स्वास्थ्य विभाग द्वारा किया गया था, या पर्यावरण सुरक्षा विभाग द्वारा या आपदा प्रबंधन द्वारा? तो ये जो है आपदा प्रबंधन द्वारा विद्यालय का निरीक्षण किया गया था। सरकार ने सभी विद्यालय में वज्रपात से बचाव के लिए क्या लगाने का आदेश दिया? अग्निशामक यंत्र का, तड़ित चालक यंत्र का, वायुरोधक यंत्र का या प्रदूषण रोधक यंत्र का? तो वज्रपात से बचाने के लिए तड़ित चालक यंत्र का जो है लगाने का आदेश दिया गया और इस इसी का जो है हम लोग उपयोग सभी विद्यालयों में वज्रपात से बचाव हेतु करते हैं और सभी बड़े बड़े सभी सभी बड़े बड़े भवनों को बचाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। हेसला बेड़ा मध्य विद्यालय में किस प्राकृतिक आपदा से 20 बच्चे घायल हो गए थे? भीषण आंधी से, बारिश से, वज्रपात से या ठंड से? तो वे बच्चे जो है वज्रपात से घायल हो गए थे। पानी ही जीवन वर्कशीट।
झारखंड में गर्म जलकुंड है क्या? कावा, सूरजकुंड, तेतुलिया या ततहा? तो इसमें सही उत्तर होगा सूरजकुंड। बहुमंजिली इमारतों में किस माध्यम से जल ऊपर चढ़ाया जाता है? डीप बोरिंग द्वारा, कुएं द्वारा, नलकूप द्वारा या तालाब द्वारा? तो डीप बोरिंग द्वारा चढ़ाया जाता है। सीढ़ीदार कुओं को और क्या कहा जाता है? तालाब, झील, बावड़ी या इनमें से कोई नहीं? इसे बावड़ी कहा जाता है। जल को क्या कहा जाता है? अमृत, वायु, पेयजल या जीवन? तो इसे जीवन कहते हैं। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 जनवरी, 22 मार्च, 22 अप्रैल या 22 जून? तो 22 मार्च को मनाया जाता है। क्या डूबा क्या तैरा वर्कशीट। समुद्र का जल होता है क्या? मीठा, खारा, कड़वा या तीखा? तो इसका जल होता है खारा। प्लास्टिक का प्लेट पानी में क्या होगा? तैरेगा, डूबेगा, ना तैरेगा ना डूबेगा, न में से कोई नहीं, माने इनमें से कोई नहीं, ये गलती लिख दिया है। तो इसमें जो होगा तैरेगा होगा। पानी में नमक घुल जाता है, यह कैसा पदार्थ है? घुलनशील, अघुलनशील, अलवणीय पदार्थ या तरल पदार्थ? तो इसे हम घुलनशील पदार्थ कहते हैं। पानी अधिक गर्म होने के बाद क्या बन जाता है? जल बूंदे, जलबाष्प, बर्फ या इनमें से कोई नहीं? तो वो जलबाष्प बन जाता है अधिक गर्म होने पर। दुनिया का सबसे खारा नमकीन सागर है कौन? हिंद महासागर, अरब सागर, मृत सागर या प्रशांत महासागर? तो इनमें से मृत सागर का पानी सबसे खारा है। गांव-गांव, कस्बा कस्बा, इस, इसके वर्कशीट। शहरों में रहने वाले लोगों का ध्यान कौन रखता है? ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम या स्वास्थ्य विभाग? तो उसका ध्यान रखता है नगर पालिका। मधु हमें मिलता है कहाँ से? मक्खियों से, तितलियों से, मधुमक्खियों से या चींटी से? तो इसमें मधुमक्खियों से। मधुमक्खियों के झुंड में रानी की संख्या होती है कितनी? तीन, दो, चार या एक? तो एक ही होती है। दीमक के घर पाए जाते हैं किस, कैसा? खेतों में, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? खेतों में, बिलों में, मिट्टी के टीलों में या इनमें से कोई नहीं? तो मिट्टी के टीलों में पाए जाते हैं। ग्राम पंचायत एक संस्था है, कैसा? शहर के लोगों द्वारा चुनी गई संस्था, गांव के लोगों द्वारा चुनी गई संस्था, एक शहरी निकाय या नगर निगम की एक संस्था। तो ये दो नंबर ऑप्शन सही है, गांव के लोगों द्वारा चुनी गई संस्था। अपनों की सुरक्षा वर्कशीट।
विद्यालय एवं विद्यालय परिसर में साफ सफाई की जिम्मेदारी, जिम्मेवारी होती है किसकी? ये बाल संसद होगा, बल संसद लिखा गया है। बाल संसद की, ग्राम पंचायत की, आंगनबाड़ी की या माता समिति की? तो इसमें से बाल संसद की ये जिम्मेदारी होती है। सर रोनाल्ड रॉस को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? साहित्य में, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में, शांति में या चिकित्सा में? तो उन्हें जो है चिकित्सा के क्षेत्र में जो है नोबेल पुरस्कार मिला था। मच्छर के जीवन चक्र में सबसे पहला स्तर क्या है? लार्वा, प्यूपा, अंडा या मच्छर? तो उनमें जो है अंडा, वो उसका जो जीवन चक्र का सबसे पहला स्तर है अंडा। किस मौसम में मच्छरों की संख्या सबसे अधिक होती है? गर्मी में, बरसात में, जाड़ा में या बसंत में? तो इसमें जो है हम लोग जानते हैं कि जाड़ा के समय मच्छरों की संख्या सबसे अधिक होती है। मलेरिया किसके काटने से होती है? चींटी, कुत्ता, मच्छर या मक्खी? तो मच्छर के काटने से। बचत तेल की वर्कशीट। कौन सा गैस सबसे अच्छा होता है? कोयला, लकड़ी, केरोसिन या गैस? यानी कि कौन सा ईंधन होगा, यहाँ पर प्रश्न गलत लिख दिया गया। कौन सा ईंधन सबसे अच्छा होता है? कोयला, लकड़ी, केरोसिन या गैस? तो गैस सबसे अच्छा होता है। चौराहे पर लाल बत्ती क्या संदेश देती है? रुकने का, तैयार होने का, आगे बढ़ने का या दौड़ने का? तो वो जो लाल बत्ती है रुकने का संदेश देती है। ई रिक्शा कैसे चलता है? डीजल से, पेट्रोल से, बैटरी से या सीएनजी से? तो ये जो है बैटरी से चला करती है। भारत में डिगबोई के अलावा और कहाँ तेल शोधक कारखाना है? मुंबई में, सिंदरी में, जामनगर में या बरौनी में? तो बरौनी में तेल शोधन कारखाना है। राष्ट्र झारखंड राज्य से होकर कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? राष्ट्रीय राजमार्ग बत्तीस, राष्ट्रीय राजमार्ग इकतीस, राष्ट्रीय राजमार्ग इक्कीस या राष्ट्रीय राजमार्ग तैंतीस? तो ये जो है राष्ट्रीय राजमार्ग तैंतीस यहीं से गुजरता है। चढ़ाई पहाड़ की वर्कशीट। प्रश्न है, श्रीमती प्रेमलता अग्रवाल को भारत सरकार ने 2013 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया? भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्मश्री या विशिष्ट पुरस्कार? तो उसे पद्मश्री से सम्मानित किया गया। टैगोर हिल स्थित है रामगढ़ में, रांची में, खूंटी में या हजारीबाग में? तो रांची में स्थित है। पहाड़ों पर चढ़ाई करने वाले क्या कहलाते हैं? खिलाड़ी, तैराक, पर्वतारोही या सैनिक? पर्वतारोही कहलाते हैं। विश्व को सातों महाद्वीपों की उच्चतम चोटियों पर किस भारतीय महिला ने तिरंगा फहराया था? प्रेमलता अग्रवाल, बचेंद्री पाल, अरुणिमा कुमारी या इनमें से कोई नहीं? तो इसमें जो है प्रेमलता अग्रवाल उन्होंने फहराया था।
एवरेस्ट पर भारत का झंडा गाड़ने वाली पहली महिला कौन थी? प्रेमलता अग्रवाल, अरुणिमा कुमारी, बछेंद्री पाल या इनमें से कोई नहीं? तो ये जो है बछेंद्री पाल, ये इन्होंने ही फहराया था। अंतरिक्ष से वर्कशीट। हम कहाँ रहते हैं? धरती पर, अंतरिक्ष में, पानी पर या आकाश में? तो धरती पर रहते हैं। अंतरिक्ष से धरती का जलीय भाग किस रंग का दिखाई देता है? हरा, नीला, पीला या काला? तो नीला दिखाई देता है। पहली भारतीय महिला जो अंतरिक्ष गई थी वो कौन थी? Kalpana Chawla, Sunita Williams, Sally Ride या सुन्नो लुसिड? तो कल्पना चावला थी जो दुर्घटना में मारी गई। पृथ्वी का आकार कैसा होता है? गोल, चपटा, चौकोर या त्रिभुज? तो ये जो है गोल के लगभग होता है, पूरा पूरी गोल नहीं होता है। तो यही सही ऑप्शन है। विभिन्न देशों एवं महादेशों के मानचित्रों से बना पृथ्वी का मॉडल कहलाता है। क्या कहलाता है? मानचित्र, नक्शा, ग्लोब या मॉडल? तो वो ग्लोब कहलाता है। पुरानी इमारतें वर्कशीट। पलामू के नए किला को किसने बनवाया? राजा राममोहन राय, राजा मेदिनी राय, राजा संपत राय या इनमें से कोई नहीं? तो ये जो राजा मेदिनी राय है, इन्होंने ही पलामू के नए किले को बनवाया था। पलामू का किला किस नदी के किनारे में स्थित है? गंगा, दामोदर, अजय और औरंगा। तो यह जो है औरंगा नदी के किनारे स्थित है। पलामू का किला किन सम्राटों के द्वारा बनाया गया? चालुक्य, चेरों, मुगल या मौर्य के द्वारा? तो चेरों के द्वारा बनाया गया था। बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिला में है? दुमका, देवघर, पलामू या गोड्डा? तो ये जो है पलामू जिले में है। मलूटी का मंदिर कहाँ स्थित है? गिरिडीह, दुमका, रांची या पलामू? तो ये जो है दुमका में स्थित है। जंगल की बेटी सूर्यमणि वर्कशीट। कुड़ुक भाषा में तोड़ंग का क्या मतलब है? मैदान, जंगल, नदी या गांव? तो इसका अर्थ होता है इस भाषा में, कुड़ुक भाषा में जंगल। भूबाल भगत ने किस सब्जी की खेती की थी? आलू, टमाटर, भिंडी या मटर? तो टमाटर की खेती की थी। मनिया चाचा की किस चीज़ की दुकान थी? किताबों की, खिलौने की, पंसारी की या सब्जी की? तो उनका जो है पंसारी का दुकान था। सूर्यमणि किस गांव में पढ़ती थी? बोलबा, खूंटी, सिमडेगा या बिसुनपुर? तो वह जो है बिसुनपुर नामक गांव में पढ़ती थी। बचपन से ही सूर्यमणि को किस चीज़ से बहुत लगाव था? खिलौने, पुस्तक, जंगल या जीव जंतु? तो उन्हें जो है जंगल से लगाव था।